गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं हार्दिक शर्मा आपका स्वागत करता हूं हमारे आज के प्रेजेंटेशन में, जिसमें हम कवर करेंगे उन 16 तारीख का सारा Important Current Affairs. तो दोस्तों कैसे हैं आप सब लोग? दोस्तों आज हम देखेंगे कुछ Important क्वेश्चंस, एससी हमारी आज की जी सेवन की एक कंट्री, साथ ही में Important Current Affairs और Important dates. तो चलिए दोस्तों वन बाय वन हर चीज को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों हम देखते हैं ग्रुप ऑफ सेवन। दोस्तों ये एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है और India की, वर्ल्ड की सबसे बड़ी इकोनॉमीज का ये ग्रुप है, जिसमें Canada, France, Germany, Italy, Japan, United Kingdoms और यूनाइटेड स्टेट्स आता है। 1975 में इसका फॉर्मेशन हुआ था। इसका फोर्टी फिफ्थ समिट जो है वो फ्रांस में हुआ था 2019 में, फोर्टी सिक्स यूएसए में होने वाला था और फोर्टी सेवन समिट जो होगा वो यूके में होगा। तो दोस्तों आज की जो हमारी कंट्री है वो है जी सेवन नेशन की Germany. Germany दोस्तों एक यूरोपियन कंट्री है, इसकी कैपिटल बर्लिन है, करेंसी इसकी यूरो है। यहाँ के जो प्रेसिडेंट है वो है फ्रैंक वाल्टर, चांसलर जो है यहाँ की वो है एंजेलिना मार्कल। यहाँ की जो ऑफिशियल लैंग्वेज है और नेशनल लैंग्वेज भी जर्मन है। और दोस्तों यहाँ का जो अपर हाउस है उसको बुंडेस रेट बोलते हैं और लोअर हाउस को बुंडेस्टैग बोलते हैं। जैसे अपने यहाँ राज्यसभा है तो यहाँ की राज्यसभा को बुंडेस रेट बोलते हैं और जैसे हमारे यहाँ की जो लोकसभा है वहां की लोकसभा को बुंडेस्टैग बोलते हैं। तो ये थी हमारी कंट्री दोस्तों। अब हम देख लेते हैं कुछ Important क्वेश्चंस। चलिए दोस्तों क्वेश्चंस देखते हैं। आज का हमारा जो पहला क्वेश्चन है वो है FIFA under 17 women's world cup कहां होने वाला है? Where will the FIFA under 17 women's world cup going to be held? अगर आपको इसका जवाब पता हो तो कमेंट करिएगा, फिर चेक करिएगा। तो दोस्तों इसका जवाब है India में होने वाला है 2021 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, अभी दोस्तों India में asiatic lion की 28% पॉपुलेशन में इंक्रीज पाया गया है इस वर्ष। तो asiatic lion India में कहां पाए जाते हैं? अगर आपको इसका जवाब पता हो दोस्तों तो पहले कमेंट कीजिएगा, फिर क्रॉस चेक करिएगा।
इसका जवाब है दोस्तों गिर नेशनल पार्क है गुजरात में, वहाँ पे asiatic lion जो है वो पाए जाते हैं India में। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, Pangong Lake कहाँ है India में? Where is Pangong Lake in India? ये दोस्तों ये लेक जो है टॉपिक ऑफ डिस्कशन रहा है काफी समय से। अगर आपको इसका जवाब पता जरूर होना चाहिए, अगर पता है तो कमेंट जरूर करिएगा, फिर चेक करिएगा इसको भी। तो इसका जवाब है दोस्तों लद्दाख। दोस्तों Pangong Lake वही है जिसके आजू बाजू India और चाइना की जो टनाटनी चल रही है एलएसी के पास, ये वही लेक है Pangong Lake. और इसी लेक के पास जो है थ्री इडियट्स की शूटिंग हुई थी लास्ट में, करीना कपूर और आमिर खान वाला सीन, तो वही है Pangong Lake जो लद्दाख में है। चलिए दोस्तों अब देख लेते हैं Important Current Affairs. सबसे पहले दोस्तों जो महाराष्ट्र के गवर्नर हैं भगत सिंह कोश्यारी जी, उन्हें लेटर राइटिंग कंपटीशन में फर्स्ट प्राइज मिला है और वो लेटर राइटिंग कंपटीशन जो था महात्मा गांधी पे था। दोस्तों दो तरह से जो है ये कंपटीशन था, एक इनलैंड लेटर्स की कैटेगरी में और दूसरा था दोस्तों एनवेलप कैटेगरी में। तो इन्हें जो है इनलैंड लेटर कार्ड कैटेगरी में जो भगत सिंह कोश्यारी जी हैं उन्हें फर्स्ट प्राइज मिला है। और ये लेटर कंपटीशन था महात्मा गांधी जी पे और इसकी थीम थी dear Bapu you are immortal. और ये कंपटीशन जो है वो डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट ने 150th birth anniversary of Mahatma Gandhi पे ये ऑर्गेनाइज करा था। तो इसकी जो एज लिमिट थी वो थी 18 इयर्स के ऊपर की और दो कैटेगरी में कंपटीशन था, इनलैंड कार्ड लेटर और एनवेलप में। तो इनलैंड कार्ड लेटर वाला कैटेगरी जो है उसमें जो गवर्नर हैं महाराष्ट्र के भगत सिंह कोश्यारी जी, उन्हें ये फर्स्ट प्राइज मिला है। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। फोर्टीन्थ जून को वर्ल्ड ब्लड डोनर डे था और दोस्तों ये डे जो है ये इसलिए फैलाया मनाया जाता है ताकि ब्लड डोनेशन के बारे में अवेयरनेस फैलाया जा सके और ब्लड डोनर जो हैं उन्हें thanks किया जा सके। इस बार की जो थीम थी वो थी save blood save life. Next है दोस्तों, पीएम मोदी ने, आ, जो हमारे नरेंद्र मोदी जी पीएम है, उन्होंने राजप्रभा फेस्टिवल को जो है के उपलक्ष्य पे उड़ीसा के लोगों को उन्होंने बधाई दी। जो ये राजप्रभा राजा प्रभा जो फेस्टिवल है दोस्तों, इसे मिथुना संक्रांति भी कहते हैं और ये तीन दिन का फेस्टिवल होता है जो कि उड़ीसा में सेलिब्रेट करते हैं। इसके जो सेकंड दिन होता है फेस्टिवल का, वो बताता है कि वो बिगनिंग होती है सोलर मंथ की और वहीं से जो है रेन स्टार्ट होती है, रेनी सीजन स्टार्ट होता है। तो इस ये वो त्योहार होता है जो कि उड़ीसा में मनाया जाता है।
आगे चलते दोस्तों, अभी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक आरोग्य पथ पोर्टल लॉन्च करा है जो कि जो हेल्थ सप्लाई चेन है उसको रेगुलेट करेगा। एक ये दोस्तों इसमें क्या होता है, इसमें ये होगा कि जो मैन्युफैक्चरर है, सप्लायर है और कस्टमर है जो कि इफेक्टिवली डील कर रहे हैं कोविड नाइनटीन पेंडेमिक से, तो ये एक तरह की इस चेन को जो है मैनेज करने के लिए और solution, web based solution provide करने के लिए ये आरोग्य पथ पोर्टल जो है लॉन्च किया गया है। आगे दोस्तों, इंडिया में क्या इंडिया गैस एक्सचेंज, ये इंडिया का पहला नेचुरल गैस एक्सचेंज है जो कि इंडिया में शुरुआत हुई है। पेट्रोलियम और नेचुरल गैस मिनिस्टर जो हैं धर्मेंद्र प्रधान जी, उन्होंने इंडियन गैस एक्सचेंज आईजीएक्स जो है ये शुरुआत करी है और ये कंट्री का पहला नेचुरल गैस एक्सचेंज है। ये एक इंडिया का first automated national level trading platform है। ये प्रमोट करेगा और सस्टेन करेगा एक एफिशिएंट और रोबोस्ट गैस मार्केट को और गैस के ट्रेडिंग को फोस्टर करेगा कंट्री में। तो इसकी ये जो है ये है इंडियन गैस एक्सचेंज आईजीएक्स, इंडिया का पहला नेचुरल गैस एक्सचेंज। जैसे स्टॉक एक्सचेंज होता है, ये नेचुरल गैस एक्सचेंज है। आगे चलते हैं दोस्तों, बेंगलुरु में अ, 220 करोड़ की लागत से शिवामोगा एयरपोर्ट बन रहा है और ये इसको इनॉग्रेट करा गया है चीफ मिनिस्टर बी एस येदियुरप्पा के द्वारा मंडे को ही। 662 एकर्स की लैंड में ये बन रहा है और शिमोगा डिस्ट्रिक्ट कर्नाटक में ये वहां बन रहा है और शिवम, शिवामोगा एयरपोर्ट का नाम है। नेक्स्ट दोस्तों, कोविड नाइनटीन मैनेजमेंट 11 टीम जो कि उत्तर प्रदेश में बनाई गई है योगी आदित्यनाथ के द्वारा और इसकी अभी मीटिंग हुई है। ये बेसिकली दोस्तों अलग-अलग डिपार्टमेंट जो हैं उनकी, उनके हेड्स जो हैं इस कोविड मैनेजमेंट 11 टीम के मेंबर हैं और इनको जो लीड करते हैं वो करते हैं योगी आदित्यनाथ जी जो वहां के सीएम हैं। आगे चलते दोस्तों, मुख्यमंत्री सुपोषण योजना है जिसकी शुरुआत छत्तीसगढ़ में हुई है और इस योजना के तहत ऐसा बताया गया है कि 13.79% जो है छत्तीसगढ़ में माल न्यूट्रिशन की कमी आई है। जो माल न्यूट्रिशन चिल्ड्रन है उनकी कमी आई है 13.79% मुख्यमंत्री सुपोषण योजना के तहत। माल न्यूट्रिशन को दोस्तों इराडिकेट करने के लिए, खत्म करने के लिए वुमेन्स और चिल्ड्रन में छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट ने 2019 में अक्टूबर में मुख्यमंत्री सुपोषण योजना की शुरुआत करी थी गांधी जी की 150वीं बर्थ एनिवर्सरी पे। अगर हम छत्तीसगढ़ की बात करें तो यहाँ के सीएम जो है भूपेश बघेल जी हैं, गवर्नर जो है यहाँ के अनुसुईया उइके जी हैं और कैपिटल यहाँ की रायपुर है।
दोस्तों एक क्वेश्चन आपसे पूछता हूँ कि अभी हमने यूपी के बारे में डिस्कस करा टीम इलेवन के बारे में, तो आप बताइएगा कि यूपी की इस समय गवर्नर कौन है? Who is the governor of UP? अगर आपको याद हो तो जरूर कमेंट करिएगा। चलिए अभी दोस्तों इंडिया ने एक एमओयू साइन करा है नेपाल के साथ। इतने तनातनी में भी इंडिया ने एक एमओयू साइन करा है नेपाल के साथ, और बेसिकली दोस्तों ये एमओयू जो है ये फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड करवाना है नेपाल को। पशुपतिनाथ टेंपल जो है उसमें सैनिटाइजेशन फैसिलिटी प्रोवाइड करवाने के लिए ये जो है, जो कि पशुपतिनाथ टेंपल है काठमांडू में, काफी फेमस टेंपल है ये वहां का, और उसके सैनिटाइजेशन के वर्क के लिए जो है तकरीबन 37.23 मिलियन नेपाली रुपीस जो है वो इंडिया गवर्नमेंट इस काम के लिए देगी। पशुपतिनाथ टेम्पल एक, एक यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है 1979 में, 1979 से, और ये लार्जेस्ट टेम्पल कॉम्प्लेक्स है नेपाल का, और ये बागमती रिवर है उसके दोनों स्ट्रेच को जो है ये टच करता है। तो दोस्तों यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है कि पशुपतिनाथ टेम्पल कहाँ पर है, तो आप बता सकते हैं काठमांडू में, और ये एक वर्ल्ड हेरिटेज साइट है 1979 से, और बागमती रिवर के आसपास है ये। तो बागमती रिवर कहाँ आती है? नेपाल में। तो ये क्वेश्चन जो है यहाँ से बन सकते हैं। आगे चलते हैं दोस्तों, अभी टाटा पावर ने 120 मेगावाट का सोलर प्रोजेक्ट जो है गुजरात में शुरुआत करने वाला है। गुजरात दोस्तों कैपिटल है गांधीनगर, चीफ मिनिस्टर विजय रूपानी और गवर्नर जो है यहाँ के आचार्य देवव्रत हैं। अच्छा दोस्तों बताइएगा ये देवव्रत नाम जो है हिस्ट्री, ये हिस्टोरिकल नेम है, अगर आपको इस हिस्टोरिकल नेम के बारे में पता हो तो कमेंट कीजिएगा, नहीं पता हो तो पूछिएगा जरूर कि आप ये देवव्रत हिस्टोरिकल नेम किस से रिलेटेड है या किस योद्धा से रिलेटेड नाम देवव्रत है। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। एक घर सेवा नाम से दोस्तों ऐप बनाई गई, ये पुणे के फार्मर्स हैं, वहां की बारामती तहसील है, वहां पे दोस्तों जो ये वहां के जो फार्मर्स हैं उन्होंने घर सेवा ऐप बनाई। बेसिकली क्या हुआ दोस्तों, जब लॉकडाउन हुआ था तो जो मिडिल मैन होते हैं जो ये सप्लाई करते हैं, मतलब फार्मर्स तो सब मिडिल मैन को खाना बेचते थे, अपना सब, अपना सब कुछ दे देते हैं, और मिडिल मैन का काम होता है डिलीवर करना, उसको बेचना। पर क्योंकि मिडिल मैन जो है बीच से हट गए थे कोविड नाइनटीन की वजह से, तो फार्मर ने डायरेक्ट सेलिंग करी लोगों को, तो इससे उन्हें काफी प्रॉफिट भी हुआ और इसके थ्रू उन्होंने vegetable, milk, eggs directly customer को डिलीवर करे। और यही नहीं दोस्तों, उन्होंने ब्रिटेन तक ये चीजों को बेचा। तो घर सेवा ऐप के थ्रू एक इनोवेटिव पहल करी उन लोगों ने, जिसके तहत उन्होंने इस कोविड नाइनटीन के चैलेंज में भी एक अपॉर्चुनिटी को जन्म दिया और एक अच्छा प्रॉफिट कमाया खुद डायरेक्ट सेलिंग करके कस्टमर को घर सेवा ऐप के थ्रू। नेक्स्ट दोस्तों, एक कॉमरेड मैराथन होने होती है दोस्तों, इस बार वो वर्चुअली होगी और इसको साउथ अफ्रीका की कॉमरेड्स मैराथन एसोसिएशन जो है वो इसको ऑर्गेनाइज करवाता है। इस बार वर्चुअल होने वाली है और 128 इंडियन प्लेयर्स भी जो है इसमें भाग लेंगे। ये एक अल्ट्रा मैराथन होती है जो कि South Africa Comrades Marathon Association इसे ऑर्गेनाइज करवाता है। ये 1921 से लगातार होती जा रही है। वर्ल्ड वार टू के समय दोस्तों एक बार पॉज आया था इसमें, उसके बाद से लगातार हो रही है ये। इस बार इसमें तकरीबन चालीस हजार पार्टिसिपेशन पार्टिसिपेंट इसमें भाग लेंगे और 86 कंट्रीज उसमें पार्टिसिपेट करेंगी। इसमें दोस्तों इसका जो रूल है वो ये है कि इसमें आप 5 किलोमीटर, 10 किलोमीटर, 21 किलोमीटर, 45 किलोमीटर या 90 किलोमीटर की जो है ये रेस है, अपनी ही कंट्री में आप इसको कंडक्ट कर सकते हैं ऑनलाइन। तो ये एक अल्ट्रा मैराथन है, कॉमरेड्स मैराथन 1921 से हो रही है, काफी पुरानी है और साउथ अफ्रीका के कॉमरेड मैराथन एसोसिएशन इसे करवाती है। चलिए दोस्तों आगे चलते हैं। मद्रास में दोस्तों एक मद्रास वेस्टलैंड एक्सचेंज बनाया है। ये बेसिकली इंडिया का पहला ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पे गार्बेज और स्क्रैप का बिजनेस शुरू हुआ है। इसी वेस्टलैंड के तहत जो कि दोस्तों छह महीने पहले फॉर्म हुआ था, इसमें अराउंड 700 टन ऑफ वेस्ट का जो है ट्रेड हो चुका है। इसकी एक वेबसाइट है, इसकी एक मोबाइल ऐप है जो कि परचेस करने में हेल्प करती है और इसमें दोस्तों कोई भी इंस्टीट्यूट, स्कूल, हॉस्पिटल, टेम्पल या कंपनी रजिस्टर कर सकती है। तकरीबन दोस्तों इसमें अभी ये स्क्रैप और गार्बेज के दोस्तों एक ग्यारह सौ बायर्स हैं और नौ हजार सेलर्स हैं सिर्फ चेन्नई चेन्नई में। तो ये और इसी मॉडल पर दोस्तों नेशनल वेस्टलैंड एक्सचेंज बनाने की भी बात चल रही है। तो ये wasteland exchange Madras wasteland exchange है और इसके थ्रू गार्बेज और स्क्रैप का बिजनेस किया जा रहा है। आगे दोस्तों अभी कोविड 19 की सिचुएशन को देखते हुए न्यू दिल्ली में चार I F I S officer हैं, उनको अपॉइंट करा गया है for the management of COVID 19 in Delhi. और दोस्तों ये अविनाश कुमार, मोनिका प्रियदर्शनी जो कि अभी अंडमान निकोबार में पोस्ट हैं, गौरव सिंह राजवात और विक्रम सिंह मलिक जो कि अरुणाचल प्रदेश में पोस्ट हैं, इन्हें जो है ये दिल्ली की कोविड मैनेजमेंट टीम में जो है वो अपॉइंट करा गया है। तो इससे ज्यादा से क्वेश्चन बनते हैं, चार लोगों को जो है अपॉइंट किया गया, नाम याद करने की जरूरत नहीं है, बस दिल्ली की जो कोविड मैनेजमेंट टीम है उसमें चार आईएएस ऑफिसर को डेप्यूट करा गया है, बस इतना इंपॉर्टेंट है यहाँ से।
आगे दोस्तों आ, ये इंडिया के लिए एक बड़ी प्राउड की बात है कि लॉर्ड हनुमान की तकरीबन 25 फीट की मूर्ति जो है अमेरिका में लगाई गई है और ये अमेरिका की टॉलेस्ट बिल्डिंग टॉलेस्ट स्टैचू है किसी भी हिंदू डाइटी की है, हिंदू भगवान की, किसी भी हिंदू भगवान की अब तक की सबसे टॉलेस्ट मूर्ति है जो हनुमान जी की वहाँ पे प्लेस करी गई है। 25 फीट की इसकी हाइट है और ये डेलावर स्टेट है वहाँ पे यूएसए का, वहाँ पे ये स्थापित करी गई है। ये दोस्तों सॉलिड ब्लैक ग्रेनाइट स्टोन से इसको बनाया गया है साउथ इंडिया में। नेक्स्ट है दोस्तों, अभी मध्य प्रदेश के दोस्तों फार्मर्स हैं, ये छिंदवाड़ा के जितने फार्मर्स हैं दोस्तों, परासिया डेवलपमेंट ब्लॉक के ये फार्मर्स हैं छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट के, उन्होंने दोस्तों एक यूनिक ग्रेन Bank बनाया है। और सबने दोस्तों जितने फार्मर्स हैं उन्होंने अपने अपने खेतों से या अपने अपनी तरफ से ग्रेन डोनेट करे हैं और एक ग्रेन Bank बनाया है जिसके थ्रू जितने भी माइग्रेंट लेबर हैं और जो नीडी हैं उनको जो है जरूरत पड़ने पे ये ग्रेन जो है उनकी जीवन यापन के लिए दिए जा रहे हैं। तो एग्जाम से इंपॉर्टेंट तो नहीं है, पर ये अपन को जानना चाहिए कि लोग ऐसी पहल भी करते हैं मदद करने के लिए लोगों को। नेक्स्ट है दोस्तों, एक ये बड़ी इंटरेस्टिंग सा दोस्तों एक पहल हुई है। ये आईटीबीपी के डीजी हैं, उन्होंने आईटीबीपी यानी इंडो तिब्बतन बॉर्डर पुलिस के जो डायरेक्टर जनरल है एस एस दासवाल, उन्होंने एक तोंद रहित 2020 करके एक पहल करी है। इसमें दोस्तों जितने भी जवान हैं उनकी जो फैमिली मेंबर्स हैं उनको फिट रहने की ट्रेनिंग दी जाएगी और इसमें दोस्तों कपल फिटनेस भी का भी जो है शुरुआत की जाएगी ताकि 2020 के अंत तक सभी जो जवान है और उनकी फैमिली है फिट हो जाएँ और तोंद रहित हो जाएँ। तो इंडो तिब्बतियन बॉर्डर पुलिस के डीजी हैं एस एस दासवाल जी, उन्होंने इसकी शुरुआत करी है। और अगर यहाँ से कुछ अपन को याद रखना चाहिए वो ये है कि जो डीजी हैं Indo Tibetan border police force के वो हैं एस एस दासवाल। बाकी तो सब एंटरटेनिंग सी न्यूज है जो मैंने आपके साथ शेयर करी आज। आगे चलते हैं दोस्तों, अब Important dates देख लेते हैं। आप जानते हैं 14 तारीख को वर्ल्ड ब्लड डोनर डे था। अगर आपको याद हो उसकी थीम क्या थी तो बिना देखे कमेंट करिएगा, और नहीं पता है तो भी कमेंट कीजिएगा। 15 तारीख को दोस्तों वर्ल्ड विंड डे है था, और 20 तारीख को वर्ल्ड रिफ्यूजी डे आने वाला है। 21 तारीख को international day of yoga, world music day, world hydrography day और फादर्स डे। ये सब चार दिन जो है ये 21 तारीख को आने वाले हैं। तो दोस्तों ये था हमारा आज का प्रेजेंटेशन जिसमें हमने Important dates, important current affair, कुछ Important क्वेश्चंस और हमारी जी सेवन नेशन की आज की कंट्री Germany के बारे में देखा। मुझे उम्मीद है कि आपको ये हमारा सेशन अच्छा लगा होगा। अगर दोस्तों आपको ये हमारा वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, दोस्तों के साथ शेयर जरूर करिए, कुछ सुझाव हो तो कमेंट जरूर करिए। और आप देखते हैं दोस्तों ना Quick Current Affairs चैनल, जहां पे हर Current Affairs क्विकली मिलेगा। And have a nice day दोस्तों, थैंक यू वेरी मच।